आज की वीडियो में हम लोग नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स और इंटीजर्स के बारे में जानेंगे। और ये तीनों नंबर जो है नंबर्स का बेसिक है। अगर नंबर्स को हम लोग को अच्छे तरह से जानना है तो इन बेसिक को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेट्स स्टार्ट द वीडियो. इसके लिए मैंने दो चार्ट तैयार किए हैं। एक में तो होल नंबर और Natural number को दिखाया गया है और दूसरे में Integer नंबर को दिखाया गया है। नंबर वन नेचुरल नंबर्स, जिसको एन से डिनोट किया जाता है। तो वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ से लेके जितना दूर तक भी चले जाए जो भी नंबर आएगा वो सब हो गया नेचुरल नंबर्स। लेकिन याद रखना जीरो नहीं, वन से लेके हम लोग जितने दूर तक भी जाते हैं नंबर के काउंटिंग में वो सारा नंबर हो गया नेचुरल नंबर्स। और नेचुरल नंबर्स को पॉजिटिव इंटीजर्स भी कहते हैं और साथ ही साथ काउंटिंग नंबर्स। तो Natural number को आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान है। वन से लेके जितना सारा भी पॉजिटिव नंबर आए without any fraction, without any decimal, तो समझ जाओ कि वो Natural number है। अब आता है होल नंबर्स, जिसको हम लोग डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। This is the set of natural numbers plus zero, यानी कि Natural number जो होता है वो तो इसमें रहेगा ही, साथ में एक ज़ीरो भी ऐड हो जाएगा। यानी कि zero one two three four five यहाँ से लेके जितने दूर तक नंबर जा सकता है सारा हो गया होल नंबर्स। अब है हम लोग का तीसरा टॉपिक इंटीजर्स, जिसको हम लोग जेड से डिनोट करते हैं। मैथ्स में इसको जेड से डिनोट किया जाता है। This is the set of all whole numbers plus all the negative of the natural numbers. यानी कि Integer के कैटेगरी में सारा होल नंबर आता है। मतलब होल नंबर जो जो है ना जीरो से लेके जितना दूर तक पॉजिटिव नंबर है सब Integer में आता है। और साथ ही साथ क्या ऐड हो जाएगा, प्लस ऑल द नेगेटिव, यानी कि opposite of natural numbers, natural number का ऑपोजिट। जैसे कि ऊपर में था ना वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ से लेके सब Natural number, तो उसी तरह उसका नेगेटिव कर दे तो minus one minus two minus three minus four minus five, इस तरह करते करते सारा Natural number जो है नेगेटिव में चला जाएगा और वही हो गया Integer. क्या समझे हम लोग? तो Integer मतलब हो गया whole number plus all negative of natural number का सेट। यानी कि Integer में पॉजिटिव भी रहता है और नेगेटिव नंबर भी रहते हैं। बट ये याद रखना कि इसमें डेसिमल या फ्रैक्शन कुछ भी नहीं आ सकता है, उस नंबर का कुछ और ही नाम होगा। इंटीजर्स में सिर्फ नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर आ सकते हैं, जीरो भी होगा।
इसके साथ।
तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो इसे सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। See you on the next video. Thanks for watching.